मोमन तेल होन रहा था तो गाड़ी बुक करा दे, अब गाड़ी बुक करा दे हूँ।
यार ये चालू हो गया।
हाँ चालू होगी।
तो रजिस्ट्रेशन करना तो जाया भीलवाड़ा सोमवार।
हाँ प्रोग्राम जो वहाँ डेट कार बैठ जाओ जिस दी कौन।
हेलो गुड मॉर्निंग, कैसे हो आप सब। आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल desivloggerlalitameena में वेलकम करती हूँ। मैं ललिता मीणा और उम्मीद करती हूँ कि आप सब मज़े में होंगे, स्वस्थ होंगे और अपनी अपनी फैमिली के साथ अपनी लाइफ एंजॉय कर रहे होंगे। और घर का जो भी सुबह सुबह का रूटीन होता है वो मेरा सारा ख़त्म हो चुका है। मतलब अंदर घर के अंदर जो भी क्लीनिंग है वो मैंने निपटा ली थी। उसके बाद जो भी मेरे कपड़े वॉश करने थे वो मैंने कर लिए हैं। सारी बेडशीटें, थोड़े बहुत कपड़े थे, उनको सबको मैंने धो के अच्छे से सुखा दिया है, क्योंकि आज अच्छी खासी धूप खिली थी और नल भी आया था, तो अच्छे से मैंने कपड़े धोए। और दिन में जब मैं ऐसे ही लेट जाती हूँ रेस्ट करने के लिए, उस टाइम आ गई थी मेरी फ्रेंड, इनका नाम कमलेश है और ये देवली रहती है। तो जब भी इनकी कुछ मीटिंग वगैरह होती है तो जहाँ मैं रहती हूँ वहाँ होती है, तो वहाँ से ये इधर आती है तो मुझसे मिल के ही निकलती है। तो इससे बातें करते करते मेरे को साढ़े छः बज गए थे और आई भी लेट ही थी ये, छः साढ़े छः हाँ ऐसे कुछ हो गया था। तो इनके बस का टाइम भी यही था, तो फिर ये चली गई थी और मैं बनाने लग गई थी खाना, तो उसके लिए तैयारी कर रही थी। तो पालक वगैरह जो लाई थी मैं, दो, दो दिन हो गए इसको रखे हुए, तो इसी को साफ़ कर रही थी। और जो भी मेरे दूध वगैरह के बर्तन खाली होते हैं उनको मैंने खाली करके मांजने के लिए सिंक में डाल दिए हैं। तो अब इनको मैं अच्छे से साफ़ करके पालक को भी अच्छे से दो तीन पानी से धो लूँगी। और अब जो भी हरी हरी पत्तेदार सब्जी होती है ना उनको अच्छे से वॉश करना चाहिए। मैंने जब इसको जब साफ़ कर रही थी उस टाइम एक दो कीड़े निकले थे इनमें से, और ऐसे पत्तों के चिपके हुए थे ना कि अगर अच्छे से ध्यान से नहीं देखो तो फिर वो खाने में जाते ही हैं। तो हरे पत्तेदार सब्जी में थोड़ी सी दिक्कत होती है कि इनमें कीड़े वगैरह हो सकते हैं, तो अच्छे से चेक करके वॉश करके फिर ही इनको बनाना चाहिए सब्जी को। तो मैं आलू पालक बना रही थी, तो इसके लिए मैंने छोटे-छोटे जो तीन आलू हैं उनको अच्छे से छिल के इन्हीं के अंदर जो बॉईल होने के लिए रख दिया है, तो साथ के साथ ही बॉईल हो जाएंगे। और इसका मसाला भी मैं तैयार कर रही हूँ। तो डेली जो मेरे लहसुन प्याज हरी मिर्ची कट होती है वही सारे मसाले हैं। मतलब मेरी हर सब्जी में नॉर्मली ये चीज़ें डलती ही डलती है। दाल में अगर हम दाल भी बनाते हैं तो हमें फीकी दाल बिल्कुल पसंद नहीं है, भाई तीखे मसाले होने चाहिए हमारे तो दाल में भी। मतलब कोई बोलते हैं ना कि हल्का खाना खाओ दाल रोटी, तो वो दाल में भी बड़ा ज़ोरदार तड़का लगता है हमारे इधर, तो बहुत सारे मसाले डालते हैं हम, तब जाके हमें सब्जी थोड़ी टेस्टी लगती है। तो हो चुकी है बॉईल और उसके बाद मैंने इनको अच्छे से मैश कर लिया है। और तड़का लगाने के लिए जीरा, धनिया, लौंग, काली मिर्ची और वही लाल वो कहते हैं हरी मिर्ची, प्याज, लहसुन, वो सब मैंने तैयार करके रख लिए हैं। और ये आ चुके हैं और आज इनको आने में हो गई है देर। और ऐसा होता है ना कि अगर किसी को देर हो रही तो बता देना चाहिए कि हाँ मुझे टाइम लगेगा, इतने टाइम बाद मैं आऊँगा। तो फिर थोड़ी तसल्ली रहती है भाई ठीक है, पर इनको कॉल करो तो कॉल भी कट कर देते हैं। तो आ गए थे और अभी आ रहा है समीर साहिल का कॉल, तो उसी से बातें चल रही है। मतलब वो बता रहे हैं कि बच्चे बाहर रहते तो बोलते ही है कि सैलरी आई नहीं आई। बच्चों को तो यही है कि सैलरी आ गई तो पैसे डलाओ, हमारे तो पैसे ख़त्म होने में है अब। तो वही सब बोल रहे थे और हाल चाल पूछ रहे थे कि क्या है क्या नहीं है, कैसे हो। तो हमने बोला हम तो ठीक है, और तेरे पापा आजकल लेट ही आते हैं, तो वही सब शिकायतें थी बच्चों के पास करने के लिए। और ये अपने जो भी शाम के टाइम थोड़ा बहुत नाश्ता वास्ता करते हैं ना, उसी की तैयारी में लगे हुए हैं। तो वो kitchen में यही सब करते हैं, वहाँ जो भी देखते हैं उनको लगता होगा कि kitchen में काम करते हैं, लेकिन ये kitchen में इनको खड़े रहने की आदत है। मेरे घर में हर सदस्य जब भी मैं kitchen में होती हूँ ना, kitchen में खड़े रहते हैं और बहुत बार झगड़े भी हो जाते हैं kitchen में खड़े खड़े ही हमारे। तो यहाँ पे मैंने थोड़े दो तरह से बनाई है इसको, ड्राई सब्जी रखी है सेजल के लिए और उसके फूफा जी के लिए, और मेरे लिए बनाई है मैंने झोलदार सब्जी, जो कि मैं बाजरे की रोटी के साथ खाऊंगी। ये लोग खाएंगे गेहूं की रोटी, तो इनके लिए अलग से गेहूं की रोटी बनेगी, लेकिन सब्जी वही है, उसमें से जो ड्राई थी वो इन लोगों के लिए रख दी और थोड़ा सा पानी डाल के झोल वाली मैंने अपने लिए बना ली है। तो यहाँ पे शुरू हो चुकी है अच्छे से हमारी फाइटिंग। होती है कभी कभी, क्या करे लाइफ है।
कई कर गया पिल्ला बापड़ा। गाड़ी फाइनल कर दे भैया जानी।
तो यहाँ पे बात चल रही है, जब भी मैं ना कहीं भी जाने का, कहीं भी जाने का प्रोग्राम बनाती हूँ ना, बहुत मुश्किल से इनको मनाती हूँ, तैयार करती हूँ कि हाँ मुझे चलना है कहीं। तो अभी से नहीं, मतलब दो ढाई महीने से ऐसे कुछ प्लानिंग कर रही हूँ। फिर कभी तो बोलते कि ठीक है बच्चों को थोड़ा सेटल कर दें, ये अपने हॉस्टल चल जाए, उसके बाद हम चलेंगे। फिर उसके बाद क्या हुआ था कि मेरे खेती बाड़ी उनको मैं बोलूँ, मतलब फसलें बो दूँ, उसके बाद हम चलेंगे। अभी आजकल बोल रही हूँ तो बोल रहे कि नहीं अभी है ना मेरे मतलब कैंप चल रहे थे, इनको ख़त्म हो जाने दो। तो मैंने कहा जो भी है सच बोला करो कि टाइम है नहीं है, वो फाइनल बताया करो। इनको ऐसे kitchen में खड़े होते हैं ना तो रोटी पलटनी, सब्जी हिलानी इनकी आदत है। वो जब भी कहीं घूमने की बात कहती हूँ, जबकि मुझे बहुत ज़्यादा दूर नहीं जाना है, मेरे खेतों में जाना है, मेरे ससुराल जाना है, इतनी छोटी छोटी जगह में भी ये लेके नहीं जाते हैं, बहुत मिन्नतों के बाद ले जाते हैं मुझे। तो इनका सीधा सा बहाना है कि तू कोई गाड़ी तो सिलेक्ट कर, फिर गाड़ी बुक करते हैं, नई गाड़ी में चलेंगे नहीं, ये थोड़ी पुरानी हो गई। तो मैं कभी भी मैं ऐसे नहीं बोलती हूँ कि मैं इसमें नहीं बैठूँ या उसमें नहीं बैठूँ, मेरे को तो यही बहुत पसंद है। सबसे पहले तो यही आई थी गाड़ी हमारे घर में, तो मैं खुश हूँ। और गाड़ी कई ठेका नहीं है कि गाड़ी में ही जाए, बाइक में भी मैं चली जाती हूँ, पर इनको पता नहीं क्या है, बहाने तैयार
संडे
हाँ।
रहते हैं इनके पास।
ठीक ठीक
पक्की बात। और पलटी मार जाओ तो कहीं करूँ।
मार।
नहीं मार जाओ तो कहीं करूँ मैं बता दूँ।
मारे संडे को उठी कोई काम करे तने के तारा की है तो तुम कुण करिया तने उठे।
बीले ना छोरियाँ सारे साबड़ा कौन तो हक्का होना लखन।
बीले वो लकड़ी कोन बोले कोन चुपचाप हो जाए। क्या नको
हाँ सारे भाई नहीं ले जाऊँ ले रही तेरी जो कहते ही पाड़े बगा जो आ रहा
वो का बेड़ा मना संगी जाना वो पड़े वो गए जो।
सब आसन जाए क्यों ना सुन मने तो हक्का है तो ही की बापड़ा वा कहीं।
सही ना संगे वडो वो नहीं वो।
हक्का दे ही की यूँ थोड़ी ही की।
तो बहुत सारी बहस के बाद इन्होंने बोला है कि मैं संडे को तुझे खेत पे छोड़ दूंगा और मैं कहीं उधर ही मेरे जो बाहर साइड में काम होते हैं मैं उनके लिए चला जाऊंगा, शाम को तुझे वापस ले आऊँगा। तो वही बहस चल रही थी कि मैं अकेली वहाँ क्या करूँगी, मेरा मन लगेगा क्या, आप खुद भी वहीं रुकना जो कि तेरे खेत है वहाँ तेरे को कौन खा रहा है। इनका कभी भी समझ में नहीं आता, इनके बहाने तैयार है कि गाड़ी बुक कर पहले, फिर नई गाड़ी में तुझे घुमाने ले जाऊंगा। तो वही बात होगी कि ना नौ मण तेल होगा ना राधा नाचेगी, पता नहीं कब तो इनकी न्यू गाड़ी आएगी और कब ये मुझे घुमाने ले जाएंगे। मैं तो इसमें भी खुश हूँ, ये कितने सालों से बेचारी हमारे साथ है तो मैं इसमें ही खुश हूँ। और आज है सैटरडे और सैटरडे की छुट्टी होती है, लेकिन अभी भी ये नौ बजे साढ़े नौ बजे निकल गए और रात को पहुँचेंगे वापस घर पे। पता नहीं कहाँ कहाँ घूमते फिरते हैं ये। तो यही सब चल रहा है आजकल ज़िंदगी में। और कहते हैं ना कि जब आपको टेंशन मिलती है हर तरफ से मिलती है, तो मुझे आजकल ऐसे हो रहा है कि मैं अपने आप को बहुत बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बना के रखती हूँ, लेकिन मुझे हर तरफ से जब ऐसे तंग किया जाता है ना तब मुझे थोड़ा सा दुख होता है कि मैं क्या करूँ। कभी-कभी मुझे लगता है मैं, मैं ख़राब हूँ क्या, मुझे ऐसा लगता है मैं ही ख़राब हूँ फिर तो, कि सब मुझसे लड़ते हैं, इसका मतलब मेरे में ही कोई कमी है। तो हो सकता है मेरे में ही कमी हो सकती है। और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। Thanks for watching, bye bye. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अच्छे से रहिए, मस्त रहिए।